हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। आज हम इस video में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं, विद्युत चुम्बकीय तरंगें और उसकी विशेषताएं। जी हाँ, इस video में हम आपको बताएंगे कि विद्युत चुम्बकीय तरंगे किसे कहते हैं और विद्युत चुम्बकीय तरंगों की विशेषताएं भी आपको बताएंगे और विस्तार पूर्वक समझाएंगे और लिखकर भी बताएंगे कि आप Pariksha में कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे विद्युत चुम्बकीय तरंगे। इसमें लिखेंगे जिन तरंगों के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है उन्हें विद्युत चुम्बकीय तरंगे कहते हैं। यानी कि जिन तरंगों के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है उसे कहते हैं विद्युत चुम्बकीय तरंगें। अब अगले डालेंगे विद्युत चुम्बकीय तरंगों की विशेषताएं। इसमें लिखेंगे विद्युत चुम्बकीय तरंगों की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। नंबर एक, इसमें लिखेंगे विद्युत चुम्बकीय तरंगें त्वरित आवेश द्वारा उत्पन्न की जाती हैं। यानी कि जो विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं वो त्वरित आवेश द्वारा उत्पन्न की जाती हैं। अब डाल लिखेंगे नंबर दो, इसमें लिखेंगे इनके चलने के लिए कोई माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यानी कि जो विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं इनके चलने के लिए कोई किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। नंबर तीन, इसमें लिखेंगे ये तरंगें प्रकाश की भांति परावर्तित या अपवर्तित होती हैं। यानी कि जो ये तरंगें होती हैं ये प्रकाश की भांति परावर्तित या अपवर्तित होती हैं। अब लिखेंगे नंबर चार, इसमें लिखेंगे ये तरंगें परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन तथा ध्रुवण का गुण प्रदर्शित करती हैं। अब लिखेंगे नंबर पाँच, इसमें लिखेंगे ये तरंगें अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। यानी कि जो विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं ये अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। नंबर छः, इनकी ऊर्जा विद्युत तथा चुम्बकीय सेलों में विभाजित होती हैं। अब लिखेंगे नंबर सात, विद्युत चुम्बकीय तरंगें उदासीन होती हैं। ये थी विद्युत चुम्बकीय तरंगें किसे कहते हैं, यानी कि उसकी परिभाषा और विद्युत चुम्बकीय तरंगों की विशेषताएं, जो हमने आपको बहुत ही आसान शब्दों में लिखकर बताया है और समझाया है कि आप Pariksha में कैसे लिखेंगे। तो बच्चों, अगर हमारा video आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।